नमस्कार दोस्तों, CinemaHaul में आपका स्वागत है। मैं अजय ब्रह्मात्मज चौदह दिनों की उत्तर भारत की यात्रा के बाद लौटा हूँ। इस यात्रा में मैंने लखनऊ, बनारस और प्रयागराज शहरों में दोस्तों से, परिचितों से, कुछ नए दोस्तों से मुलाकात की, उनकी बातें सुनी और बहुत कुछ जानने समझने को मिला। वही सब कुछ मैं शेयर करना चाहता हूँ आपसे और उनमें से कुछ विषयों पर मुझे आगे भी काम करना होगा, ऐसा लगता है। लेकिन मैं बात आगे करूँ इसके पहले मैं चाहूँगा कि आप CinemaHaul को सब्सक्राइब कर लें, घंटी बजा दें। अगर मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो इसे दोस्तों के साथ शेयर करें और उन्हें इसके बारे में बताएँ। तो मेरी यात्रा शुरू हुई लखनऊ से। लखनऊ में अविनाश दास अपनी फिल्म की शूटिंग कर रहे थे। बात यही हुई थी कि मैं उनके सेट पे जाऊंगा, वहाँ मिलूंगा दोस्तों से और कलाकारों से, शूट देखूंगा। अविनाश दास को खिलते हुए देखना अच्छा लगता है और यही कोशिश थी कि देखें अब वे कैसा कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं। और मुझे संतुष्टि हुई उनके बात व्यवहार से। बात व्यवहार मेरे प्रति नहीं, मेरे प्रति तो उनका प्रेम बना हुआ है। सेट पर जिस तरीके से वे कमांड कर रहे थे या कलाकारों से बातें कर रहे थे, उन्हें इंस्ट्रक्ट कर रहे थे, अपने काम की चीज़ें निकलवा रहे थे और फिर शाम की महफिलें, सब कुछ अच्छा लगा। फिल्म एक ज़रूरी मुद्दे पर बन रही है और आज के लिए बेहद प्रासंगिक है। यू शेप की गली। फिल्म के बारे में अभी ज़्यादा बातें नहीं की जा सकती, इसलिए आप भी प्रतीक्षा करें, मैं भी प्रतीक्षा कर रहा हूँ। लखनऊ में और भी कई दोस्तों से मिलना हुआ। वहाँ अलग-अलग ठिकानों पर बैठा मैं, कई महफिलें सजी और सिनेमा से संबंधित बहुत सारी बातें सामने आई। एक तो यह स्पष्ट रूप से सामने आ रहा है कि सिनेमा में जो खौफ का माहौल बना हुआ है और जो नफरत का नवाचार चल रहा है, इससे सभी कहीं न कहीं दुखी और परेशान हैं।
आप कह सकते हैं मेरी मुलाकात लाइक माइंडेड दोस्तों से ही हुई, विरोधी विचार या विरोधी सोच के लोगों से नहीं हुई, यह भी सही है। लेकिन यह चिंता का विषय तो है ही कि आखिर हम फ़िल्मों को किस दिशा में ले जा रहे हैं, उसका वर्तमान किस तरीके से गढ़ रहे हैं, और अगर ऐसा वर्तमान रहा तो भविष्य में क्या होगा। लेकिन मैं बहुत ही आशावादी व्यक्ति हूँ और मुझे उम्मीद है कि कोई ना कोई राह निकलेगी और जो मुश्किलें आ खड़ी हुई हैं उनका समाधान होगा। बनारस इस लिहाज से काफ़ी रोचक और उत्तेजनापूर्ण रहा। बनारस में बीएचयू और रंगशाला के कुछ छात्र मिले, कुछ नाट्यकर्मी मिले, रंगकर्मी मिले, उनसे काफ़ी बातें हुई। लगभग दो घंटे तक हमने बातें की, जिसमें सिनेमा को लेकर उनके आशंकाएँ, उनकी जिज्ञासाएँ, उनके सवाल सभी बड़े रोचक और ज़रूरी थे। मैंने अपनी तई कोशिश की कि उन सभी को संतुष्ट कर सकूँ, उनके जवाब दे सकूँ। मालूम नहीं उन पर क्या प्रभाव हुआ या उन्होंने मेरी बातों को किस तरीके से लिया, लेकिन मैंने पूरी कोशिश की कि एक वस्तुनिष्ठ तरीके से फ़िल्म और फ़िल्म इंडस्ट्री को समझने का नज़रिया मैं दे सकूँ उनको। हाँ, उनमें से ज़्यादातर मुझे संतुष्ट नज़र आए और ऐसा लगा कि उन्हें मेरी बात सही लग रही है। फ़िल्म समीक्षा को लेकर, फ़िल्म के क्रिटिसिज्म को लेकर भी काफ़ी बातें हुई, अच्छी फ़िल्म, बुरी फ़िल्म, और भी इस तरीके के कई सवाल थे, उसके वीडियो मेरे आ जाएँगे तो वह भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा और बताऊँगा कि क्या बातें हुई। फिर हम लोग दोस्तों से मिले। हम लोग जब मैं कह रहा हूँ तो वैसे तो मैं अकेला ही घूम रहा था, लेकिन जो दोस्त मिल जाते थे उनके साथ मेरा हम लोग बन जाता था। तो प्रयागराज में भी काफ़ी सारे दोस्त मिले। हम वहाँ के प्रसिद्ध कॉफ़ी हाउस में बैठे, इंडियन कॉफ़ी हाउस। वहाँ ललित जी मिले, ललित जोशी, जो इलाहाबाद में मिडिएवल इंडिया के हिस्टोरियन रहे हैं, अध्यापक रहे हैं और अब रिटायर हो चुके हैं। उन्होंने सिनेमा पर बहुत अच्छा नेक काम किया है। उनकी एक किताब है हाउसफुल। इसके अलावा उन्होंने बताया कि प्रयागराज के प्रसिद्ध सिनेमा घर लक्ष्मी लक्ष्मी टॉकीज के ऊपर उन्होंने लंबा लेख लिखा है। लगभग तीस पृष्ठों के इस लेख में उन्होंने लक्ष्मी टॉकीज की मौत का ज़िक्र किया है। उनका यह अध्ययन, शोध और लेख कहीं न कहीं भारत में सिंगल स्क्रीन की स्थिति और वर्तमान के बारे में बातें करता है। मुझे इंतज़ार है उनके लेख का। जैसे ही वह लेख मुझे मिलेगा मैं आपसे शेयर करूँगा, उसके बारे में बताऊँगा।
इसके अलावा बहुत सारे नौजवान दोस्त मिले जिनसे पहली बार मुलाकात हुई, कुछ से दूसरी बार, तीसरी बार मुलाकातें हुई और उनसे भी सिनेमा संबंधित बातें हुई। सबसे अच्छा लगा मुझे मास्टर सूफी से मिलना। वह शाहरुख खान का ज़बरदस्त फ़ैन है। मुझे भी बाद में आश्चर्य हुआ कि उसके लिए मैं लगभग दस मिनट अपने मोबाइल में शाहरुख खान के साथ अपनी तस्वीर सर्च कर रहा था ताकि मैं उसे भरोसा दिला सकूँ कि हाँ, मैं सचमुच शाहरुख खान से मिल चुका हूँ। बच्चे बड़े संवेदनशील होते हैं और उनका विश्वास नहीं टूटना चाहिए। सूफी बहुत ही जहीन और प्यारा बच्चा लगा। उसके सवाल बहुत ही वाजिब होते हैं और वह संवाद करता है अपने माता पिता से और एक बेहतर नागरिक के तौर पर निश्चित ही उभरेगा वो। ऐसे ही मुझे लखनऊ में आभेरी मिली। आभेरी भी बमुश्किल तीन, साढ़े तीन साल की है और उनके भी सवाल, उनकी अदाएँ और उनके नखरे और उनका व्यवहार सब कुछ बहुत ही रोमांचक था मेरे लिए, मनोरंजक भी था। तो इन चौदह दिनों की यात्रा के बाद मैं मुंबई लौट आया हूँ। अब मैं नियमित सिनेमा और फ़िल्म रिव्यूज़ वगैरह की बातें करूँगा। हाँ, लखनऊ में मैं वीर विनोद छावड़ा जी से मिला, उनसे लखनऊ के सिनेमा घरों पर मैंने बात की। ऐसे ही बनारस में मैंने विश्वनाथ गोकर्ण से मुलाकात की, उनसे बनारस के सिनेमा घर के बारे में बातें की। इलाहाबाद में, प्रयागराज में मेरे पास इतना समय नहीं था कि मैं किसी को खोज पाऊँ और उससे बात करूँ। ललित जोशी से ही मैं बातें कर सकता था, लेकिन कॉफ़ी हाउस का माहौल आप समझ सकते हैं, वहाँ यह बात नहीं हो सकती थी। और फिर मेरे पास अगला दिन नहीं रहा, इसलिए यह अधूरा रहा, बाकी रहा। फिर से इस पर बात करेंगे। प्रयागराज में मुझे अंशु मालवीय मिले, ज़फ़र वक्त मिले, उनकी पत्नी मिली सुवी, और इन लोगों से काफ़ी बातें हुई, काफ़ी कुछ समझने का, जानने का मौका मिला। उन पर भी कभी-कभी मैं अपने वीडियोज़ में बातें करूँगा। आपसे आग्रह है कि आप सिनेमा हॉल को देखते रहें, इसको सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छे लगते हैं या कभी आपका मन करे तो Buy Me A Coffee लिंक पर जाकर मेरे लिए कॉफ़ी खरीदें, मेरे साथ जुड़े रहें। शुक्रिया, मेहरबानी, धन्यवाद।